Hello everyone, I am Pooja Soni, welcome to Pooja's Castle. So friends, आज मैं जो hairstyle करने वाली हूँ वो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इजी है। ये hairstyle इंडियन लुक और वेस्टर्न लुक दोनों के साथ ही बहुत ही अच्छी लगेगी। इस hairstyle को आप ट्राई ज़रूर करना और मुझे Instagram पर टैग करना मत भूलना। मेरा Instagram हैंडल है Pooja's Castle. और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप साइड पार्टिंग कर लीजिए। हेयर पार्टिंग आप स्ट्रेट या फिर जिग जैग पार्टिंग कर सकते हैं। एक साइड के बालों को आप स्टाइलिश एक्सेसरीज से सिक्योर कर सकते हैं या फिर आप नॉर्मल क्लिप्स से भी सिक्योर कर सकते हैं। इससे पहले आप चाहे तो थोड़ी सी बालों की लट निकाल सकते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में निकाला हुआ है। उसके बाद आपको सारे बालों को अपनी दूसरी साइड पे लाना है और अच्छी तरह से कॉम्ब कर लेना है। इसके बाद आपको फ्रंट से एकदम सिंपल सा ट्विस्ट करना है। अपनी पार्टिंग की साइड से आपको थोड़े से बालों को लेना है, उसे दो सेक्शन में डिवाइड करना है। फिर ट्विस्ट करते जाना है और फ्रंट से बालों को ऐड करते जाना है, सेम जैसा कि वीडियो में है। इसके बाद आप इस ट्विस्ट को बालों में छुपाते हुए क्लिप से सिक्योर कर दीजिए। आप एक या दो क्लिप लगा सकते हैं। क्लिप्स को ढकते हुए अच्छी तरह से बालों को कॉम्ब कर लीजिए और एक साइड पर ला लीजिए। क्लिप्स लगाने के पहले आपको फ्रंट के बालों में थोड़ा सा वॉल्यूम क्रिएट करने के लिए जो आपने ट्विस्ट किया है उसे थोड़ा सा पुल करना पड़ेगा। थोड़े-थोड़े बालों को लेकर पुल कीजिए, इससे एक वॉल्यूमिनस लुक क्रिएट हो जाएगा। इस hairstyle को क्रिएट करने के लिए आपको चाहिए रबर बैंड्स। आप ब्लैक कलर की या multi colour rubber bands use कर सकते हैं। जिस तरफ आपने सारे बालों को इकट्ठा किया है वहीं पर आप इसे रबर बैंड से सिक्योर कर दीजिए। रबर बैंड्स ज़्यादा लूज़ नहीं होनी चाहिए। फिर जैसा कि वीडियो में है, आप पूरे बालों में से एक होल क्रिएट कीजिए और बाकी के बालों को उससे क्रॉस कर दीजिए और रबर बैंड को टाइट कर दीजिए। इसके बाद जैसा कि फ्रंट में आपने बालों को पुल करके वॉल्यूम क्रिएट किया था, सेम वैसा ही यहाँ भी करना है। थोड़े-थोड़े से बालों को लेकर पुल कीजिए, इससे एक वॉल्यूम क्रिएट हो जाएगा और ये ब्रेड बहुत ही अच्छी लगेगी। ऊपर के बालों को अच्छी तरह से पुल करने के बाद आपको बाकी नीचे के बालों में एक और रबर बैंड लगाना है। ये आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से रबर बैंड्स ऐड करते जाइए। और हाँ, अगर आपके बाल छोटे हैं या स्टेप्स में कट हैं तो आप पीछे से क्लिप से सिक्योर भी कर सकते हैं, जिससे बाल ढीले ना हो या फिर निकले ना। इसके बाद आपको कुछ दूरी पर एक और रबर बैंड लगाना है और सेम प्रोसेस करना है जैसा कि पहले वाले रबर बैंड में किया था।
बालों में एक होल क्रिएट करना है, इसके बाद नीचे के बालों को उससे क्रॉस कर देना है और थोड़े-थोड़े बालों को पुल करते हुए वॉल्यूम क्रिएट करना है। इसके बाद एक और रबर बैंड लगाइए और सेम प्रोसेस कीजिए। ये आप अपने बालों की लेंथ के हिसाब से करते जाइए। आपको ये Hairstyle कैसी लग रही है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए। और मेरे चैनल Pooja's Castle को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। साथ ही बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना भी मत भूलिए। इससे मेरे नए videos के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेंगे। आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कीजिएगा, उसमें आपको कई सारी Hairstyles की वीडियो मिलेंगी, Makeup के videos मिलेंगे और Mehndi डिज़ाइंस के videos भी मिलेंगे। साथ ही DIY, handmade jewelleries, craft, beauty related videos भी मिलेंगे आपको। अब जब इतनी सारी चीज़ें हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक करना तो बनता है, है ना? इस Hairstyle में जो रबर बैंड्स यूज़ हुई हैं उसमें आप डेकोरेटिव आइटम्स को ऐड कर सकते हैं, जैसे फ्लावर्स को, पर्ल्स को। इससे Hairstyle और भी अच्छी लगेगी। रबर बैंड्स यूज़ करने के बाद जो नीचे थोड़े से बाल बचेंगे उसे आप ऐसे ही रहने दीजिए या फिर आप थोड़ा सा कर्ल कर सकते हैं, उससे लुक और भी अच्छा हो जाएगा। ये Hairstyle किड्स के ऊपर भी बहुत अच्छी लगती है। अगर आपके बाल थिक हैं तो आप चाहें तो इस Hairstyle को दोनों साइड कर सकते हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको Hairstyle कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.